दियर स्टुरेंट्स तोदे वी आर गूंग तोटल वेटे जाहे एट मार साथी तो फिल इन दे ब्लेंग्स में आशा परकार ची क्वेश्टिन्स कवर के लेलेथ यह बोड एक्जाम ला विचार लेकले लेलेथ वारम वार क्यों मोस्ट इंपोर्टन क्वेश्टिन्स एक्जाम मदे जास्ति जास करून विचार ले जाव शक्ता तर त्या दुरुष्टिन्स में या ठिकने प्रिपरेशन के लेले ला है So economics is a dance science. Economics है कोंतिया प्रकर छाशास्त्रा है do. Economics is a social science Economics हां सामाजिक शास्त्राचा विशो आ है Because we study human nature means we study boyer of consumer we study boyer of human being मानं वी वर्तुन कीशा अभद से मेपनी करना रहोट economically टैसा भीयाइ काशा प्रकर य।तिया, आपनी अभधाश्ट कर तू उनन अपनिया ठीकानी थेज़ उंतर का सांग तो? Social Science So Dash used the term microeconomic for the first time अशी कुन्ती बेक्ति है ही? जा बेक्ति न economics, microeconomics सा वापर या शब्दा सा वापर first time के लिला ही So Marshall is one of the person who introduced this concept of microeconomics Most of the microeconomics theories are related to Marshall Means which is explained by Marshall Marshall is microeconomics सा जा थेरी जाइ तेटील समा थे एक्स्पें के लिला ही Study of Dash is microeconomics अथे खुख के एग्जम्पल यू शक्ता जीता तेर इस no optional question So we can say study of microeconomics means individual firm, individual industry, individual consumer, individual community When we are going to study particular unit that is known as one of the study of microeconomics तो अपन microeconomics सा बासा सा मनतो So microeconomics studies आते आचा मधे सांगेत ले small factor आपने जेके options सांगेत ले त्यानों सार अपन सांगतो Small factor Macroeconomics आपन लार्ज Actually microeconomics जो वर्ड आ ही नहों तो ग्रीक वर्ड पसन ड्रियाव के ले ला ही तो मिक्रोज, मिक्रोज मुझे स्माल लहांड जो घटक असतो अगदी smallest मदा small तेला आपन काय मनतो Micro समनतो Microeconomics is a dash equilibrium approach So partial Microeconomics मते जे कहे अपन पार्षल Partial मनजे अगदी अगदी चोटा सा unit आपन जेवां स्टडी करतो तेला आपन काय मनतो Partial मनजे सुक्षिम अर्थ शास्तराचा जो अभ्यास है तो आउंशिक सम्तोल साधनेल सा अभ्यास है So the term micro and macroeconomic were first used by So these two terms Micro and macro These two terms which is used by Ragnar Frisch सरो पर्थम Ragnar Frisch ने Microeconomics और macroeconomics या शब्दाच उप्यूग केला गेलेला ही मुझे Actually पुर्वीर जे काहे होता ते फक्त economics होता Micro and macro आशा पार्टन होता मुझे Microeconomics लाश आपन Economics मंदला दाथ होता परन्तो afterwards काही दिवसान अंतर मुझे 1930 चा आसपास याशा शोद लागलेला है कशा चाचा macroeconomics चा मुझे शुर्वातेला कुनी यूज़ केला सेल तर ते रागिन फिश ने यूज़ केलेला है Microeconomics is a study of General Price Levels Depend on option आता याँ ठीकानी तुम बभू शक्ता हापन कोश्चन है और हापन कोश्चन है तर General Price Levels Microeconomics studies General Price Levels Macroeconomics studies Aggregate Price Levels यूज़ सेल टोटल समगर अगटकाचा जाँ आपना अभ्यास करता तो तिला आपन मैक्रो समन्तो आपन मैक्रो मदे जन्टल अगदी छोटे अगोश्टी चे किमती ची कुम कश्टरती Microeconomics is also called as Price Theory Microeconomics मजे सुक्षिम अर्थ शास्तरलाच आपन काय मन्तो किमत सिदन ताशा अभ्यास करना तो शास्तरा समन्तो So we study about price of different types of commodity वेवया वस्तुचे किमती कशा ठरतात How particular commodity price determined in a market एकादे मार्केट मदे एकादे वस्तुचे किमत कशी ठरती याचा आपन अभ्यास कशा मदे करतो Microeconomics मदे करतो सुक्षमा आर्थ चासरात करतो Microeconomics Analysis Adopt Dash Method जो स्लाइसिंग मेथड Microeconomics है स्लाइसिंग जैसे एक ब्रेड असे ताए ब्रेड से आपन स्लाइस करतो मझे स्लाइस मझे काए एक लाहन लाहन विभाग करतो ताए आर्डिवान तुकडए करतो तेला आपन काएम तो Slicing असमन तो तार Microeconomics सुद्धा काहे भरता है कि this subject is not related to whole economy पूर्णे economics आप्भाश करतने तार अगधी Slicing means particular small individual unit अगधी लहान गटकाचा आपन आप्भाश याटिकानी करतो अग्रीजा स्मिठा आपन अग्रीगे दिवनिट मुजे स्लाइसिंग चा अगेंस्ट वर्ड कुट्ला है लंपिंग मेथड मुझा मेथड मुझा करतो मुझे electroeconomics मथैं लंपिंग मेथड वापर लिजाती अणि Microeconomics मथैं स्लाइसिंग मेधड आपन वापनितास्तों सो हीयर टोटल जा ओप्शन आपन दिभगू आडम स्मित फादर ओफ एकोनोमिक्स तुम्हाला हाँ कोछन विशारला जाओ शक्तों आडम स्मित हूँ आडम स्मित याई का साइडला दिल जाओ शक्तों आपन इमिजिल्ट उनिट्स आपना पैसकर तो मैकरेकोनोमिकस मेधा एक शर्ट्यू अग्रीगेट तो टूल नाशनल इंकम आजा एक घृत जाला क्यू आग्रेगेट दिमांड आग्रेगेट शप्लाई मुझे तोटल घटा काज जो आपना बेस करते हैं तो आपना मैक्राइकनोमिक मनतो और मैकर मुझे काई इन्रिज़ चाहिए पर्तिकलर फर्म पर्तिकलर इन्रस्टी अशवर करें so dr. alfred marshall is one of the person who has been written the book that is the very famous book principles of economics principles of economics principles of economics this book which is written by dr. alfred marshall economic efficiency welfare theory of welfare economic efficiency economic efficiency economic efficiency microeconomics efficiency in the case of allocation of resources in the country in the country efficiently allocate the ultimate goal of microeconomics is to welfare welfare of the nation the nation so adam smith one of the person who written one book that book's name is wealth of nation rashtra chi sampathi haa grant dheni lelela hai microeconomics this concept this concept related to you price theory microeconomics price theory macroeconomics income theory macroeconomics income theory sa apan abbyas kartham thar asha pa dhena apan edhi kaani bahu doctor alfred marshall is known as father of modern economics thar he false statement thar father of modern economics alfred marshall na hai hai so next microeconomics studies theory of firm microeconomics madhe apan theory of firm maghe aqbishishta firm sa apan apbias kartham nantar he is statement true hain microeconomics deals with allocation of resources so this is one of the feature of microeconomics microeconomics madhe apan jaakai resources sa apan detail madhe apbias kartham microeconomics theory assume full implement this is also correct microeconomics theory suggest policy to solve problem of inflation ati chai this statement is false because apan inflation deflation yachha apbias kartham madhe kartham macroeconomics madhe kartham large aggreged problems hain the problem of poverty problem of unemployment thar hea chai ke moot moothe problem sa sthat teha problems apbias apan kasha madhe kartham macroeconomics madhe kartham hain so this statement is false consumers consumers behavior fill in the blanks apana second topic get lela hai consumers behavior to follow up or too to that you 're